Alaikum dear class 6 students. I am teacher Waqar Yasin from UPS Tarkapura. प्यारे बच्चों, आज हम Motions Of The Earth Geography का जो लेसन है इसे हम कंटिन्यू करेंगे। प्यारे बच्चों, जो सर्कल डिवाइड करता है डे को नाइट से ग्लोब पे, जो सर्कल डिवाइड करता है डे को नाइट से ग्लोब पे, इसे हम सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन कहते हैं। ये सर्कल कोइंसाइड नहीं करता है या कट नहीं करता है एक्सिस को। अगर हम यहाँ इस फिगर में देखें, ये है वो एक्सिस जो बिल्कुल ग्लोब के बीच में से आ, पास होती है, और यहाँ हम देख सकते हैं जहाँ लाइट रेज पड़ रही हैं, सूरज की रोशनी पड़ रही है, वहाँ दिन हम एक्सपीरियंस करते हैं, और जिस साइड पे रोशनी नहीं पड़ती वहाँ नाइट है, वहाँ रात है। अब हम समझते हैं अर्थ की revolution, Earth's revolution, revolution Earth में कैसे होती है और ये किसके इर्द गिर्द घूमती है। जो दूसरी मोशन है प्यारे बच्चों अर्थ की, वो सूरज के इर्द गिर्द होती है, यानी ज़मीन सूरज के इर्द गिर्द घूमती है। इस मोशन को हम रेवोल्यूशन कहते हैं, ज़मीन की रेवोल्यूशन इसे हम कहते हैं। इस मोमेंट में अर्थ एक फिक्स्ड रूट या एक फिक्स्ड पाथ समझ लीजिए, एक रास्ता इसे फॉलो करती है, और इसी पाथ, इसी रूट पे ये गोल गोल चक्कर लगाती रहती है। इस पाथ को orbit of the earth, earth के का ऑर्बिट कहते हैं हम इसे। जो ऑर्बिट है अर्थ का, ये बिल्कुल एक सर्कल की तरह नहीं है, ये पूरा सर्कल नहीं है, बल्कि ये इलोंगेटेड शेप का है, यानी ऐसे जैसे एक अंडा होता है, एग होता है, वैसे ही ये इलोंगेटेड है। यहाँ और यहाँ पर ये थोड़ा इलोंगेटेड है, और इस साइड और इस साइड पे आपको पूरा सर्कल दिख जाएगा। इस तरह का इसका ऑर्बिट है। तो ये इलोंगेट, इलोंगेटेड है इसके जो ऑर्बिट है इसका, अर्थ का। इलोंगेटेड सर्कल जो है अर्थ का, ये इसे हम इलिप्स का नाम देते हैं। अर्थ जो है, ज़मीन जो है, ये कंप्लीट करती है एक कंप्लीट रेवोल्यूशन, पूरा एक कंप्लीट रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में ज़मीन को सूरज के इर्द गिर्द तीन सौ पैंसठ दिन, पाँच घंटे, पैंतालीस मिनट और छियालीस सेकंड लगते हैं।
एक कंप्लीट रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में अर्थ को सूरज के इर्द गिर्द पूरा एक चक्कर लगाने में तीन सौ पैंसठ दिन, पाँच घंटे, पैंतालीस मिनट और छियालीस सेकंड लगते हैं। हम कंसिडर करते हैं कि एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं ओनली और इग्नोर करते हैं छः घंटे। ये जो छः घंटे अभी हमने <clears throat> count किए, पाँच घंटे, पैंतालीस मिनट, छियालीस सेकंड, ये छः घंटे बन जाते हैं। और ऐसा हम क्यों करते हैं? For the sake of convenience, आसाइश के लिए। ये छः घंटे हर साल सेव हो जाते हैं और बाद में ये ऐड होके चौबीस घंटे बन जाते हैं, यानी एक दिन ये पूरा हो जाता है चार साल के टाइम में। चार साल कंप्लीट होने में ये चौबीस घंटे बन जाते हैं और ये एक दिन बन जाता है। ये सरप्लस डे जो है, ये जो एक दिन जो बच गया, ये ऐड हो जाता है फरवरी के महीने में, ये एक दिन ऐड हो जाता है। और हर चार साल के बाद फरवरी का महीना उनतीस दिन का होता है, अट्ठाईस दिन के बजाय। ऐसे साल को हम लीप ईयर कहते हैं और इस साल में तीन सौ छियासठ दिन 366 डेज होते हैं। अर्थ का जो एक्सिस है प्यारे बच्चों, ये परपेंडिकुलर शेप का नहीं है, ये परपेंडिकुलर नहीं है। अर्थ के ऑर्बिट का जो प्लेन है ये उसके बिल्कुल परपेंडिकुलर में नहीं आता है, ये टिल्टेड शेप का है। अर्थ का जो एक्सिस है ये टिल्टेड है, थोड़ा सा टेढ़ा है, मुड़ा हुआ है और इसका एंगल जो है वो है 23 and half degree vertical line से या परपेंडिकुलर लाइन से। ये जो टिल्टेड शेप है अर्थ की एक्सिस की या अर्थ की, इसकी वजह से इसकी वजह से पोल्स जो हैं यानी नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ये एक्सपीरियंस करते हैं छः महीने का दिन और छः महीने की रात। ठीक है, आगे हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़।